हेलो दोस्तों, वैष्णवी आर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज हम पहुँचे हैं वैष्णवी फार्म, जो हमारा ही फार्म है, जो बहुत दिनों से आप लोग को इंतज़ार है कि Vaishnavi Organic डेयरी फार्म कैसा है और कब शुरुआत होगा। बहुत सारे लोगों को उम्मीद है और वो जुड़े हुए हैं इस इंतज़ार में कि Vaishnavi Organic डेयरी फार्म का वीडियो और गाय या उसका प्रोडक्ट कब बनेगा या कब हमें दिखाया जाएगा। तो दोस्तों, मैं आज आपके सामने हूँ, मैं समीर कुमार उर्फ संधीर कुमार शर्मा। आज Vaishnavi Organic डेयरी फार्म में एक गाय से शुरुआत किए हैं। टोटल मेरे पास दो गाय हैं आज की डेट में, और जो पहली गाय मैं लाया हूँ वो साठ हज़ार की है। तो चलते हैं फार्म के तरफ। ये देख सकते हैं, ये जो फार्म है इस पे कुछ गाय और भैंस है जो पुरानी मेथड से है, जो आ, लोगों को जो पुराने पद्धति से हमारे पूर्वज जो है इस फार्मिंग को करते थे, उस तरह से वो गाय और भैंस पाल रखे हैं। और अभी आप देख सकते हैं ये हमारी गाय है, जिसको मैंने, ये ही मेरी गाय है, आप देख सकते हैं। तो थोड़ा कैमरामैन आप इनको अच्छे से दिखाइए। ये गाय जो है साठ हज़ार में हमने लिया था, पचपन से साठ हज़ार इसका टोटल खर्चा बैठा लेकर के। और ये गाय का आप देख सकते हैं, चमक देख सकते हैं, इसका अडर का क्वालिटी देख सकते हैं। हाँ, ये गाय जो है चौबीस लीटर तक मिल्किंग करने में सक्षम है, बीस से पच्चीस लीटर ही मान लीजिए। और इसका ये बैकग्राउंड है, थोड़ा सा आप आगे से आकर के इसका निरीक्षण कराएं। ये देखते हैं गाय का जो अडर है या थन है वो बहुत ही बेस्ट है, और इसका हिप है, ये देख सकते हैं कितना बेहतरीन है। ये दोनों जो है बहुत बेहतरीन है। और ये गाय हम का जो चेहरा है, रौनक है, इसको ऐसे ही मेंटेन करके रखना पड़ेगा हमें, क्योंकि बहुत ही सुंदर और स्मार्ट दिख रही है, और इस तरह से इसको मैनेजमेंट करना पड़ेगा। तो आ, आगे आप लोग देख करके बताएं कि ये गाय कैसा है और किस तरह से आ, आप मुझे वो करें कि क्या आप इसमें इम्प्रूवमेंट या इसका जो जनरेशन में नेक्स्ट टाइम जो इम्प्रूवमेंट क्या करना है। तो ये गाय जो है आप बताएं यहाँ पे इसकी अडर क्वालिटी और वो।
मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहूँगा इस गाय के बारे में, क्या पूछ सकता हूँ?
हाँ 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 बिल्कुल।
कितने ब्यात का गाय है ये?
ये आ, दूसरी है, चार दांत की गाय है, दूसरी ब्यात में ये गाय हैं, देख सकते हैं। और कितनी चमक है इसके शरीर पे और किस तरह से मेंटेन इसको रखा था जो इसके फार्मर थे, डेयरी फार्मर, ये पटना बिरला कॉलोनी फुलवारी शरीफ से आया है। और ये गाय को आप देख सकते हैं, अनमोल है एक तरह से, इसकी चमक है, जो शरीर का बनावट है बहुत ही बेहतरीन है। आगे पूछ सकते हैं, ये गाय 20 से 25 लीटर तक दूध देती है, जो एक हैवी मिलकर काऊ के लिए बहुत ठीक ठाक स्थिति है।
कितना लीटर दूध देती है? वाह, बहुत बढ़िया है।
और आप देख सकते हैं इसको टैगिंग भी किया गया है। ये सीमेंट लगने के बाद ये मतलब टैगिंग करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और दिन भर में क्या क्या खा, खा लेती है?
दिन भर में इसका एक टाइम कम से कम छः किलो दाना हम लोग सब मिक्सचर बना के देते हैं, जिसमें इसको आ, हम जो देते हैं तीन किलो देते हैं मक्का और गेहूँ का दारा, डेढ़ किलो बेसन या आ, जो है चने का बेसन देते हैं और इसमें हम एक किलो खल देते हैं, खल, और सौ ग्राम देते हैं इसको मिनरल सुबह और शाम, और सौ किलो सौ ग्राम हम इसको कैल्शियम देते हैं। ये दोनों बिरवेक कंपनी का देते हैं। मीठा सोडा पचास ग्राम देते हैं और नमक पचास ग्राम देते हैं। ये इसका एक टाइम का डाइट है। ऐसे टोटल बारह किलो हम इसको दिन भर में खिलाते हैं।
क्या इतना इसके सेहत के लिए भरपूर है?
इसके सेहत के लिए स्टैंडर्ड फूड है इसके साथ हम प्रयास कर रहे हैं कि इसका दूध और गुणवत्ता में और सुधार करने के लिए इसको ऑर्गेनिक तौर पे हम जो इसको खिला रहे हैं उसमें इम्प्रूवमेंट करके आंवला 100 ग्राम सुबह 100 ग्राम शाम खिलाएंगे, इसको गिलोय खिलाएंगे, हर पंद्रह दिन पे एक बार नीम का पत्ता खिलाएंगे जिसका नेचुरली ढंग से डिवर्मिंग हो जाएगा।
जी बिल्कुल। और ये गाय कौन सी नस्ल की है?
ये गाय cross breed H F Holstein Friesian गाय है जो हॉलैंड की इसकी प्रजाति है और ये एक अच्छी नस्ल में भारत में सक्सेस होने वाली गाय है जो इस माहौल और मूवमेंट और इस वातावरण में ढल जाता है।
आज मैंने सुबह में देखा कि एक व्यापारी आए थे जो कि इस गाय को एक लाख में खरीदने वाले थे, लेकिन आप फिर भी आप नहीं बेचे, जबकि ये गाय पचपन हज़ार की और आपको इससे पैंतालीस हज़ार की लाभ होती, फिर भी आपने नहीं बेचा।
वो इस तो गाय हम तभी जब हमको अगर इसमें इतना प्रेम है और इतनी इच्छा से हम इसको कहीं से ख़रीद के अगर लाए हैं और अगर हमको इसको ला, एक लाख या डेढ़ लाख भी मिलेगा तो भी नहीं बेच सकते हैं। क्या है कि कोई भी चीज़ करने के लिए समानांतरण आपका सोच एक मत होना चाहिए। आप बीच में उस सोच को प्रभावित होकर के बीच में काम को गड़बड़ नहीं कर सकते हैं। अगर हमने फार्म के लिए इसको लाया है तो फिर ये हमारे पास ही रहेगी, चाहे एक लाख मिले या दो लाख। हमारा काम है लोगों को इससे बदलाव लाना, लोगों की सोच में आप दस गाय या भैंस न रख करके एक एक रखिए, दूध जो है बीस लीटर देना चाहिए, उससे जो है गाय और भैंस के लिए भी बदलाव है, वो भी अच्छे ढंग से रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
और ऐसे दस गो रखेंगे, ना खाना है ना पीना है, भूखे मर रहा है, सेवा हो रहा है, रो रहा है, कोई फ़ायदा नहीं है गाय भैंस पाल करके।
एकदम बिल्कुल। पशुपालन के प्रति लोगों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
पशुपालन एक ऐसा पत्ती है जिसको अगर सिस्टम और नई सोच के साथ और टेक्नोलॉजी और नए ढंग से अगर युवा करे तो कहीं आपको तीस हज़ार या पचास हज़ार रुपया कमाने के लिए दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अच्छे क्वालिटी के पाँच गाय रखें जिसकी मिल्किंग रिकॉर्ड कम से कम बीस से तीस लीटर हो, तो आपको जो है यहीं पे पचास हज़ार रुपया आराम से पाँच गाय में कमा करके आप घर पे अपने परिवार और बाल बच्चे के सामने रह सकते हैं।
बिल्कुल, घर बैठे कमा सकते हैं।
आप दूध का आपके हिसाब से मार्केटिंग कर सकते हैं, क्या मार्केटिंग की एबिलिटी है।
आइए इसके बच्चे के बच्चे को भी देख लेते हैं। इसका बछड़ा बहुत क्यूट लग रहा है।
ये ये इसका बच्चा है और ये बाछी है और बहुत ही मतलब वो है, देख सकते हैं इसकी चंचलता बहुत ही क्यूट है और मेरा सबसे पसंदीदा है। इसको मैं ज़िंदगी में कभी दूर नहीं करना चाहता हूँ। ये मेरा सबसे प्यारा है और काफ़ी प्यार भी करता है मेरे से।
काफ़ी प्यारा लग रहा है। हाँ प्यार भी कर रहा है आपसे।
और मैं चाहता हूँ ईश्वर इसको सुरक्षित और वो रखे। मैं इसके लिए सब कुछ देने के लिए तैयार हूँ और ये मेरा समझिए दिल का सबसे नज़दीक जो है जानवर से हमारा जो गाय से प्यार है, लगाव है इससे, वो मेरे को इसके पास बार बार खींच के लाता है। तो बहुत ही सुंदर है, मेरे पास ऐसे ही बना रहे और आप लोग का आशीर्वाद बना रहे। डेयरी फार्म जो है अगले साल तक स्टार्ट हो जाएगा लास्ट तक, और उसमें कम से कम 20 गाय से 25 गाय रहेंगे और दूध का प्रोडक्ट भी बनना शुरू हो जाएगा। घी है, पनीर है, खोआ है और सब जो है पैकिंग वाला सिस्टम भी धीरे धीरे अप्लाई होगा। थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप लोग इंतज़ार करें दोस्तों, दूर नहीं जाएं। Dairy farm Vaishnavi organic dairy farm में आपका हार्दिक स्वागत है, कभी भी आप आ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।